तो दोस्तों ये जो वीडियो है यहाँ पर बात करेंगे Big Diwali Sale के ऊपर। तो Big Diwali Sale अभी जो पहले चल रहा था, अभी लास्ट सेल है दोस्तों दिवाली का, जो कि एट ऑफ नवंबर 2020 से लेकर थर्टीन ऑफ नवंबर 2020 तक चलने वाला है। ये बहुत ही बड़ा सेल है दोस्तों। यहाँ पे चार चार बैंक से आप लोगों को टेन परसेंट की इंस्टेंट डिस्काउंट देखने को मिलेगी। यहाँ पर जो इस पर पार्टिसिपेट कर रहे हैं वो है Axis bank, Citi bank, ICICI bank और कोटक बैंक। तो यहाँ पर अगर मैं बात करता हूँ ऑफर्स की, तो यहाँ पर पर कार्ड्स में अप टू थ्री थाउजेंड तक आप लोग सेव कर सकते हो। तो इसको अगर मैं ब्रेक डाउन करता हूं तो नीचे अगर आप लोग देख पा रहे हो तो यहाँ पर सेवन से लेकर थर्टीन तक ये सेल चलने वाला है। और इस दौरान अगर आप लोग इन सभी कार्ड्स का इस्तेमाल करते हो तो आप लोगों को क्या बेनिफिट देखने को मिलेगा। अगर क्रेडिट कार्ड की बात करें तो आईसीआईसीआई और एक्सिस बैंक में आप लोगों को फिफ्टीन हंड्रेड तक के मैक्सिमम डिस्काउंट देखने को मिलेगी। अगर आईसीआईसीआई और एक्सिस बैंक के डेबिट कार्ड की बात करें तो सेवन फिफ्टी रुपीज़ की आप लोग को यहाँ पर डिस्काउंट देखने को मिलेगी। उसी जगह पे अगर सिटी बैंक की बात करें और कोटक बैंक, ये दोनों बैंक्स में आप लोग को जो है अगर क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल करते हो तो यहाँ पर आप लोग को फिफ्टीन हंड्रेड ही मैक्सिमम डिस्काउंट दोनों बैंक्स में देखने को मिल जाती है। साथ ही साथ अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे डेबिट कार्ड की, तो सिटी और कोटक बैंक पे जो बहुत ही अच्छी डिस्काउंट आप लोग को देखने को मिलेगी, अप टू फिफ्टीन हंड्रेड यहाँ पर भी आप लोग को डिस्काउंट देखने को मिलेगा। तो बहुत ही अच्छी ऑफर है सिटी बैंक और कोटक बैंक यूजर अगर हो तो इसका इस्तेमाल ज़रूर करना। और अगर आईसीआईसीआई और एक्सिस बैंक का डेबिट कार्ड आप लोग यूज़ करते हो तो वहाँ पर आप लोग को सेवन फिफ्टी रुपीज़ ही मैक्सिमम डिस्काउंट देखने को मिलेगा। तो अगर आप लोग फ्लिपकार्ट की एक्सिस बैंक की क्रेडिट कार्ड यूज़ करते हो तो वहाँ पे आप लोग को फिफ्टीन हंड्रेड की तो डिस्काउंट देखने को मिल ही जाएगी। साथ ही साथ जो एक्स्ट्रा फाइव परसेंट की डिस्काउंट भी आप लोगों को देखने को मिल जाती है, जिस पे कोई भी लिमिट नहीं है दोस्तों। ये बहुत ही अच्छी चीज़ है जो आप लोग यहाँ पे अवेल कर सकते हो। अगर मैं बोनस की बात करूँ, अगर आप लोग सिंगल ऑर्डर में जो है थर्टी थाउजेंड या फिर उससे ज़्यादा अमाउंट की शॉपिंग करते हो तो यहाँ पे जितना भी आप लोग को डिस्काउंट मिल रहा है क्रेडिट कार्ड या फिर डेबिट कार्ड वो तो मिलेगा, एडिशनल आप लोग को यहाँ पे पर कार्ड डिस्काउंट भी देखने को मिलेगा। तो आईसीआईसीआई बैंक की क्रेडिट कार्ड की बात करें, एक्सिस बैंक की क्रेडिट कार्ड की बात करें तो फिफ्टीन हंड्रेड तक की आप लोग को एडिशनल जो है डिस्काउंट देखने को मिल जाएगी। सिटी बैंक की डेबिट कार्ड या फिर क्रेडिट कार्ड या फिर कोटक बैंक की डेबिट कार्ड या फिर क्रेडिट कार्ड यूज़ करते हो वहाँ पर भी आप लोग को फिफ्टीन हंड्रेड तक की डिस्काउंट देखने को मिलेगी। और ये जो है Flipkart Axis bank credit card में भी लागू है दोस्तों, तो यहाँ पर भी आप लोग इसका फ़ायदा उठा सकते हो। तो अगर आप लोग लैपटॉप वगैरह खरीदते हो तो ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होगा। कार्ड डिस्काउंट ज़रूर ज़रूर अवेल करना। ये जो ऑफर है दोस्तों ये तो अभी प्लस मेंबर्स के लिए लागू है और एट नवंबर रात के बारह बजे से आप लोग इसको भी अवेल कर सकते हो, जो कि थर्टीन नवंबर तक ये चलेगा ये सेल। तो लास्ट सेल है दोस्तों, जो भी बाई करना ये टाइम परफेक्ट है, आप लोग बाई कर सकते हो। तो चलिए अभी देखते हैं लैपटॉप्स कौन सी कौन सी है जो गेमिंग लैपटॉप्स आप लोग खरीद सकते हो इस दौरान। तो यहाँ पे फर्स्ट जो लैपटॉप लिस्ट में है यहाँ पर है ये वाली लैपटॉप, जो कि बहुत ही अच्छी एक लैपटॉप है, बेस्ट सेलर लैपटॉप्स में से है, जो कि एसर की तरफ से एसर एस्पायर सेवन जो कि आता है आई फाइव की नाइन जनरेशन के साथ। यहाँ पे एट जी बी की रैम, पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी देखने को मिलती है।
और फोर जी बी की आप लोग को सिक्सटीन फिफ्टी की यहाँ पे जी टी एक्स ग्राफिक्स देखने को मिल जाती है और सिक्सटी हर्ट्ज़ का डिस्प्ले है। डिस्प्ले यहाँ पे ठीक ठाक आप लोग को देखने को मिलता है। अगर मैं बात करता हूँ इसकी कमियाँ, बैटरी थोड़ी वीक है, एवरेज है। और यहाँ पर एक चीज़ है कि आप लोग यहाँ पे कोई भी एच डी डी या फिर एस एस डी अलग से डाल नहीं सकते, कोई भी स्लॉट यहाँ पे नहीं दिया गया है। बट रैम आप लोग थर्टी टू जी बी तक अपग्रेड कर सकते हो। प्लस अगर आप लोग अपग्रेड करना ही चाहते हो, और अगर आप लोग अपग्रेड करना ही चाहते हो तो यहाँ पे जो फाइव ट्वेल्व जी बी का एस एस डी है उसको आप लोग रिप्लेस कर सकते हो with one T B S S D जो यहाँ पे सपोर्टिव है। तो इसका प्राइस दोस्तों फिफ्टी वन थाउजेंड नाइन नाइन्टी है। अगर आप लोग यहाँ पे डिस्काउंट लगाते हो तो आपको मैक्सिमम थ्री थाउजेंड तक की डिस्काउंट देखने को मिल सकती है। तो ये अराउंड फोर्टी एट थाउजेंड के आसपास आप लोग को देखने को मिल जाएगा। तो इसका ज़रूर से ज़रूर फ़ायदा उठाना, अगर आपके पास कार्ड नहीं है किसी से लेकर भी होने से भी है, ये ऑफर ज़रूर से ज़रूर अवेल करना, तो आपको अच्छा डिस्काउंट देखने को मिलेगा। अगर इसके रिव्यू की बात करें तो नीचे आप लोग देख पा रहे हो इसके रिव्यू भी बहुत ही अच्छी है। परफॉर्मेंस और बैटरी के मामले में थोड़ी वीक है, मैंने जैसे आप लोगों को कहा, डिस्प्ले वगैरह सब अच्छी है। और एक चीज़ मैंने आप लोगों को स्टोरेज के बारे में बता दिया तो वो ध्यान रखना। तो अगला जो लैपटॉप लिस्ट में है वो है लेनोवो की तरफ से Lenovo IdeaPad L three forty. देखो यार यहाँ पर मैं डायरेक्टली बताऊंगा आई फाइव की नाइन जनरेशन अच्छी है, ठीक ठाक है। और यहाँ पे एट जी बी की आप लोग को रैम भी देखने को मिलती है जो अपग्रेडेबल है। फोर जी बी की सिक्सटीन फिफ्टी की जी टी एक्स ग्राफिक्स देखने को मिलती है, सिक्सटी हर्ट्ज की डिस्प्ले है। बट यहाँ पर ये जो वेरिएंट है फिफ्टी टू थाउजेंड नाइन नाइन्टी इसका प्राइस रखा गया है, ये आप लोग को one T B H D D provide करता है सिर्फ। तो यहाँ पे कोई भी एस एस डी नहीं दिया गया है। अगर मैं इसके प्राइस ग्राफ देखूँ तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो इसका बिग बिलियन डेज में प्राइस था fifty one thousand nine hundred ninety, अभी भी इसका प्राइस जो है एक हज़ार ज़्यादा है। तो बिग बिलियन डेज से आप लोग कंपेयर ना करें, ये सेल में थोड़ी आप लोग को डिस्काउंट ज़्यादा देखने को मिलता है, लेकिन एवरेज प्राइस इसकी अराउंड सिक्सटी थाउजेंड फिफ्टी एट थाउजेंड जैसा वैसे ही रहता है। तो यहाँ पे इसका और एक मॉडल है, उसके साथ आप लोग जाए तो अच्छा होगा, क्योंकि यहाँ पे आप लोग को एस एस डी भी देखने को मिल जाती है one T B H D D के साथ। तो इसका price fifty eight thousand nine hundred ninety लिखा है, इसका प्राइस थोड़ा हाई लगा मुझे अभी फ़िलहाल तो, लेकिन ये इसका प्राइस जो है फिफ्टी फाइव थाउजेंड नाइन हंड्रेड नाइन्टी कुछ दिनों पहले ही था, बिग बिलियन डेज से भी पहले, तो वो अच्छा एक ऑफर था। बट ये चीज़ आप लोग अभी अगर नहीं लेते हो, अलग कुछ लैपटॉप कंसिडर करते हो तो आपके लिए बेटर होगा। अगला जो लैपटॉप है वो एच पी की तरफ से एच पी पवेलियन गेमिंग, जो कि Ryzen five thirty five fifty H के साथ आता है, जो बहुत ही अच्छा क्वाड कोर प्रोसेसर है दोस्तों, जो आपकी हर एक नीड को पूरा कर देगा। बट यहाँ पर भी एक कमी है कि यहाँ पर भी आप लोगों को वन टी बी की एच डी डी देखने को मिलती है, बट प्राइस फिफ्टी टू थाउजेंड दिया गया है, जो बेटर है। यहाँ पे आप लोग मैक्सिमम जो है तीन हज़ार डिस्काउंट मिल जाएगा, तो यहाँ पे फिफ्टी थाउजेंड में ये वाली लैपटॉप आप लोग बाई कर सकते हो। तो फोर जी बी की ग्राफिक्स है जो कि सिक्सटीन फिफ्टी की है, इसकी डिस्प्ले वगैरह भी अच्छी है इस लैपटॉप की, इसके साथ आप लोग जा सकते हो। इसका ऑडियो भी बहुत ही अच्छा है और साथ ही साथ इसके थर्मल परफॉर्मेंस भी उतनी ज़्यादा ख़राब नहीं है जो लोग यहाँ पे एक्सपेक्ट करते हैं। तो इसके साथ आप लोग जा सकते हो। इसका डिस्प्ले सच में अच्छा है, जो मैंने पर्सनली इसको टेस्ट करके देखा है, तो ये बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस भी देता है। बट थिंग is that यहाँ पे आप लोग एस एस डी डाल लेना बाद में एन वी एम ई, जो आपको बहुत ज़्यादा मदद करेगा।
तो यहाँ पर इसकी प्राइस देखें तो बिग बिलियन डेज में ये फिफ्टी थाउजेंड के में आया था और अभी ये फिफ्टी टू थाउजेंड है। अगर कार्ड डिस्काउंट लगाते हो तो सेम प्राइस में ही आप लोग को देखने को मिलेगा। फिफ्टी थाउजेंड में ये वाले लैपटॉप आप लोग बाई कर सकते हो। अगला जो लैपटॉप है ये बहुत ही अच्छा एक लैपटॉप है जो एसस की तरफ से है, एसस टफ गेमिंग, जो कि राइजन 5 की थर्टी फाइव फिफ्टी एच के साथ आता है। यहाँ पर आप लोग को एस एस डी देखने को मिलती है, एडिशनल जो है आप लोग को एच डी के स्लॉट भी देखने को मिल जाती है। एट जी बी की रैम है, पाँच सौ बारह जी बी की S S D, four G B की आप लोग को ग्राफिक्स सेम आप लोग को सिक्सटीन फिफ्टी देखने को मिल जाती है। और इसका एक मेन प्लस पॉइंट है कि अगर आप लोग को बड़ा डिस्प्ले चाहिए जो 17.3 इंच के डिस्प्ले के साथ आप लोग यूज़ करना चाहते हो, गेमिंग वगैरह करना चाहते हो और बजट में करना चाहते हो, जो फिफ्टी फोर थाउजेंड ये रखा गया फिफ्टी फाइव थाउजेंड, तो इस प्राइस पॉइंट में अगर आप लोग को 17.3 इंच का कोई लैपटॉप चाहिए तो ये वाली है। यहाँ पे आप लोग मत बोलना कि यहाँ पे वन फोर्टी फोर हर्ट्स वगैरह नहीं है, क्योंकि आप लोग पे उतना नहीं कर रहे हो दोस्तों। तो जितना पे कर रहे हो तो यहाँ पे आप लोग को सिक्सटी हर्ट्स का ही डिस्प्ले देखने को मिलेगा। तो ये वाली आप लोग कंसिडर कर सकते हो। यहाँ पर देखो आप लोग आर जी बी लाइटिंग वगैरह भी देखने को मिल जाती है। साथ साथ कोई भी यहाँ पे आप लोग को पोर्ट्स में कोई कमी नहीं है, पोर्ट्स सारे अवेलेबल है। और यहाँ पे परफॉर्मेंस भी इसकी अच्छी खासी है, जो आप लोग इजीली इसको एंजॉय कर सकते हो, आपके हर एक टास्क को ये इजीली हैंडल कर लेगा। इसका अगर प्राइस ग्राफ देखूँ तो बिग बिलियन डेज के टाइम में इसका प्राइस fifty four thousand nine hundred ninety था, तो अभी जो है सेम ही प्राइस है दोस्तों। यहाँ पे कोई भी डिफरेंस आप लोग को नहीं दिखाई दे रहा है। बट अगर आप इसको डिस्काउंट में लगाते हो तो तीन हज़ार डिस्काउंट मिल जाएगा, तो fifty one thousand, fifty two thousand में आप लोग को ये वाली लैपटॉप देखने को मिल जाएगी। तो इसके साथ आप लोग जा सकते हो। अगला लैपटॉप जो लिस्ट में है ये one of the best laptop है जो मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद है। बट सर्विस की थोड़ी बहुत इशू आती है, बट अगर आपके एरिया में है एमएसआई की सर्विस तो ये बेझिझक आप लोग बाई कर सकते हो। इसका डिस्प्ले बहुत ही अच्छा है, क्लोज टू हंड्रेड परसेंट यहाँ पे आप लोग को एस आर जी भी देखने को मिल जाती है, जिसके कारण से आप लोग अगर वीडियो एडिटिंग, फोटो एडिटिंग वगैरह करना चाहते हो इस लैपटॉप की मदद से तो ईजिली कर पाओगे। तो यहाँ पे आठ जी बी की रैम, पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी देखने को मिल जाती है जो फर्दर अपग्रेडेबल है। और यहाँ पे फोर जी बी ग्राफिक्स है जो कि सिक्सटीन फिफ्टी की मैक्स क्यू है। और ये हीटिंग भी उतना ज़्यादा नहीं होता, बट यहाँ पर भी थोड़ी बैटरी जो है यहाँ पे कम है। बट टू इयर्स के आप लोग को यहाँ पे कैरी वारंटी देखने को मिल जाती है एमएसआई की तरफ से, जो बहुत ही अच्छी बात है। तो यहाँ पे आईपीएस डिस्प्ले है, डिस्प्ले इसकी टॉप नॉच है। अगर आपको कम बजट के अंदर बहुत ही अच्छा एक लैपटॉप चाहिए था जिसका डिस्प्ले बहुत ही ज़्यादा उम्दा है तो ये वाली लैपटॉप आपके लिए है। इसके वेट भी उतनी ज़्यादा हाई नहीं है दोस्तों, अंडर टू के जी से one point sixty eight K G, तो आपको जो है कैरी भी कर सकते हो। अगर आप लोग कॉलेज स्टूडेंट वगैरह हो तो ये लैपटॉप आप लोग ले सकते हो। यहाँ पे अगर बात करें इसकी प्राइस ग्राफ की तो यहाँ पे प्राइस ग्राफ में देखो और fifty four thousand nine hundred lowest गया है आज तक, तो अभी भी दोस्तों fifty four thousand nine hundred ninety ही है। तो यहाँ पे बिग बिलियन डेज में भी इतना ही था। अगर आप लोग अभी बाई करते हो तो यहाँ पे आप लोग को ये वाली जो लैपटॉप है फिफ्टी टू थाउजेंड में मिल जाएगा अगर आप लोग कार्ड डिस्काउंट वगैरह लगाते हो। अगला जो लैपटॉप है ये इसका बड़ा भाई मान लीजिए आप लोग, यहाँ पे सिक्सटीन फिफ्टी टी आई देखने को मिल जाती है और इसका प्राइस भी fifty five thousand nine ninety तो फिफ्टी सिक्स थाउजेंड है, तो इस पर भी तीन हज़ार रुपये की एडिशनल डिस्काउंट आप लोग को देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर आप लोग ईजिली इसको जो है फिफ्टी थ्री थाउजेंड के अंदर आप लोग इसको बाई कर सकते हो। अगला जो है बहुत ही अच्छा एक लैपटॉप है जो एसर एस्पायर सेवन मैंने आप लोग को दिखाया था राइजन फाइव के साथ, ये राइजन सेवन के साथ आता है जो थर्टी सेवन फिफ्टी एच है। यहाँ पर भी सेम आप लोग को इशू आएगा कि यहाँ पे पाँच सौ बारह जी बी की सिर्फ एस एस डी है, अगर आप लोग अपग्रेड करना चाहते हो वन टी बी की एस एस डी तक आप लोग डाल सकते हो। यहाँ पे फोर जी बी की आप लोग को एनवीडिया की तरफ से जी टी एक्स सिक्सटीन फिफ्टी देखने को मिल जाती है, तो इसके साथ आप लोग जा सकते हो। अगर प्राइस ग्राफ में थोड़ी नज़र डालें तो देखो यार यहाँ पर प्राइस जो है fifty four thousand nine hundred ninety ही था जब बिग बिलियन डे चल रहा था, और अभी जो है ये फिर से जो है fifty five thousand nine hundred ninety में आप लोग को देखने को मिल रहा है, तो एक हज़ार ज़्यादा है। बट यहाँ पे अगर आप लोग कार्ड डिस्काउंट लगाते हो तो यहाँ पर भी तीन हज़ार तक के मैक्सिमम डिस्काउंट आप लोग को देखने को मिलेगी। अगला जो है वो है एसएस की तरफ से एसएस टफ गेमिंग, ये वाली जो है ना वन फोर्टी फोर हर्ट्ज़ की रिफ्रेश रेट के साथ है। जो पूछ रहे थे वन फोर्टी फोर हर्ट्ज़ की रिफ्रेश रेट के साथ कौन सा लैपटॉप लेना है, तो अगर आपका बजट कम है फिफ्टी फाइव थाउजेंड के आसपास है, फिफ्टी फाइव फिफ्टी सिक्स थाउजेंड, तो ये देख सकते हो आप। यहाँ पर आई फाइव की नाइन जनरेशन देखने को मिलती है, एट जी बी की रैम, पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी है। साथ ही साथ यहाँ पे आप लोग को एडिशनल जो है एच डी डी के स्लॉट देखने को मिलते हैं, जो बहुत ही अच्छी बात है। और यहाँ पे एनवीडिया की तरफ से चार जी बी की आप लोग को सिक्सटीन फिफ्टी जी टी एक्स की ग्राफिक्स देखने को मिलती है, जो गेमिंग के मामले में भी बहुत ही अच्छी है। और इसका डिस्प्ले ठीक ठाक है दोस्तों, आई पी एस लेवल की डिस्प्ले उतनी ज़्यादा अच्छी कलर एक्यूरेसी डिस्प्ले नहीं है, बट आप लोग गेमिंग वगैरह करना चाहते हो तो ईजिली कर पाओगे। अलग कोई टास्क भी करना चाहते हो जैसे वीडियो एडिटिंग वगैरह, वो भी आप लोग इस में ईजिली कर सकते हो। तो इसका वेट थोड़ा ज़्यादा है दोस्तों, टू पॉइंट ट्वेंटी के जीज़ की, और बैटरी के मामले में भी ये ठीक ठाक आप लोगों को परफॉर्मेंस दे देगा, बट बैटरी यहाँ पर जो है बहुत जल्दी कंज्यूम होता है जब आप लोग हैवी टास्क करते हो। नॉर्मल टास्क में ये मैक्सिमम आप लोगों को चार घंटे की ही बैटरी बैकअप देगा। गेमिंग में वन पॉइंट फाइव ही मैक्स ये देता है, मैंने खुद इसको टेस्ट किया था तो उस पर पता चला। बाकी इसकी परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छी है। आप प्लग इन करके आप इसको इजीली चला सकते हो। अगर इसकी मैं प्राइस ग्राफ देखूं तो प्राइस ग्राफ में आप लोग देख पा रहे हो इसका जो प्राइस था पहले भी फिफ्टी सेवन थाउजेंड था, अभी ये जो है fifty seven thousand nine hundred ninety nine है। तो यहाँ पर सेम ही प्राइस है दोस्तों। अगर आप लोग यहाँ पे बाई करते हो इसको थ्री थाउजेंड रुपीज़ की एडिशनल डिस्काउंट देखने को मिलेगी, तो फिफ्टी सिक्स थाउजेंड में आप लोग को ये लैपटॉप देखने को मिल जाएगा, जो आप लोग ईजिली कंसिडर कर सकते हो। अगला जो है ये भी है दोस्तों एम एस आई की तरफ से जी एफ सिक्सटी थ्री। अगर आप लोग को आई सेवन का प्रोसेसर चाहिए तो ये वाली एक लौता लैपटॉप है जो सिक्सटी थाउजेंड के अंदर आप लोग को जो है फोर जी बी की ग्राफिक्स के साथ देखने को मिलता है, जो सिक्सटीन फिफ्टी टी आई के साथ आता है। तो ये वाली अगर आप लोग कंसिडर करना ही चाहते हो आई सेवन का कोई लैपटॉप तो इसके साथ जा सकते हो। इसका डिस्प्ले बहुत ही अच्छा है, मैंने आप लोग को पहले ही बताया था। साथ ही साथ परफॉर्मेंस भी आप लोग को बहुत ही अच्छी देखने को मिलेगी।
इस पर डिस्काउंट वगैरह लगा के आप लोग 57,000 में ये वाली लैपटॉप बाई कर सकते हो। तो अभी देखो यार, ये पहले भी इतना डिस्काउंट में नहीं आया था, अभी जो है ये 60,000 के अंदर आप लोगों को देखने को मिल रहा है। तो अगर आप लोग बाई करना चाहते हो तो ये one of the best time है इसको पिक करने के लिए। अगला जो है दोस्तों, ये एसस की तरफ से एसस रोग सीरीज की रोग स्ट्रिक्स जी, जो कि आई फाइव नाइन जनरेशन के साथ आता है। ये वाली अगर आप लोग आर जी बी लाइटिंग पसंद करते हो, बहुत ही ज़्यादा आप लोग को अट्रैक्टिव लैपटॉप चाहिए जो आप लोग टेबल में रखोगे तो वो बहुत ही चार्मिंग लगनी चाहिए, तो ये लैपटॉप आपके लिए है। इसका परफॉर्मेंस की बात करें तो परफॉर्मेंस भी अच्छी है। परफॉर्मेंस जो अलग लैपटॉप में सेम कॉन्फ़िगरेशन के साथ आती है वैसी आप लोग को देखने को मिलेगी। यहाँ पे कोई भी वन फोर्टी फोर हर्ट्ज वगैरह देखने को नहीं मिलती है आप लोग को। बट यहाँ पे अगर आप लोग को एक अच्छा गुड लुकिंग लैपटॉप चाहिए था और आप हल्के फुल्के गेमिंग भी करना चाहते हो, हल्के फुल्के नहीं मॉडरेट गेमिंग भी आप लोग यहाँ पे कर पाओगे, जो आप लोग इजीली कर सकते हो। साथ साथ यहाँ पे one T B H D D plus two fifty G B S S D मिल जाती है, तो यहाँ पे आप लोग को एस एस डी वगैरह भी कोई टेंशन यहाँ पे नहीं है। अगर मैं यहाँ पे प्राइस ग्राफ देखूँ तो यहाँ पर देखो यार, प्राइस ये fifty nine thousand nine ninety में आ गया था ये बिग बिलियन डेज के टाइम में। अभी इसका प्राइस जो है 2000 ज़्यादा आप लोगों को देना पड़ेगा, बट अगर कार्ड डिस्काउंट लगाते हो तो आप लोग को 59,000 में भी ये वाला लैपटॉप देखने को मिल सकता है, जो आप लोग कंसीडर कर सकते हो। अगर आप लोग शौकीन हो कि आपको जो है आर जी बी बहुत ज़्यादा पसंद है कि आप लोग पे करोगे इसका लुक एंड फील को एंजॉय करने के लिए। बाकी सब परफॉर्मेंस तो नॉर्मली है, जो कि अलग लैपटॉप्स भी आप लोग को प्रोवाइड कर देगा। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो तो ये वाला लैपटॉप चेकआउट कर सकते हो। तो अगला जो लैपटॉप है वो है लेनोवो की तरफ से Lenovo IdeaPad Gaming 3i। इस वाले लैपटॉप में आप लोगों को आई फाइव की टेन जनरेशन देखने को मिल जाती है, आठ जीबी की रैम है, वन टी बी की H D D, two fifty six G B की एस एस डी के साथ ये वाली लैपटॉप आप लोगों को देखने को मिलेगी। फोर जी बी ग्राफिक्स है सिक्सटीन फिफ्टी। यहाँ पे आप लोग को देखने को मिलती है सिक्सटी हर्ट्ज की डिस्प्ले, जो कि I P S display है और बहुत ही अच्छा एक लैपटॉप है जो आप लोग कंसिडर कर सकते हो। तो यहाँ पर दोस्तों कूलिंग सिस्टम जो है डुअल वेंट्स के साथ दिया गया है, बट I don't know क्यों इस वाले लैपटॉप्स में जो है ना एक ही दिक्कत लोगों ने कंप्लेन किया है कि यहाँ पे थोड़ी बहुत ज़्यादा हीट अप हो जाता है ये लैपटॉप। बस इससे अलावा जो है यहाँ पे आप लोगों को बैटरी वगैरह भी कोई टेंशन नहीं है, यहाँ पे अप टू एट आवर्स की बैटरी बैकअप दे देती है, ऐसा कहा गया है, बट ऐसा नहीं है। सिक्स आवर्स तक की आप लोग को बैटरी बैकअप देखने, गेमिंग में आप लोग को टू पॉइंट फाइव से लेकर थ्री आवर्स तक आप लोग को बैटरी बैकअप देखने को मिलती है इस लैपटॉप के अंदर। ये लैपटॉप इन परफॉर्मेंस मामले में सही है, बट ये हीटअप थोड़ा होता है, बट यही एक दिक्कत है। अगर इसके प्राइस की बात करें तो प्राइस भी आप चेक करते हैं तो यहाँ पर देखो यार sixty three thousand nine hundred ninety था जो बिग बिलियन डेज में, ये सिक्सटी थ्री थाउजेंड था ऑल टोटल। तो यहाँ पे एक हज़ार रुपये ज़्यादा है, बट यहाँ पे आप लोग जो है सिक्सटी वन थाउजेंड में ये वाली लैपटॉप परचेस कर सकते हो। बट अगर इसमें भी हीटिंग इशू है तो यहाँ पर Asus TUF A fifteen इससे बेटर ऑप्शन होता है इन माई ओपिनियन। अगर आप लोग मुझसे सहमत हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। तो अगला जो है वो एसर की तरफ से एसर नाइट्रो 5, जो कि आई फाइव की टेन जनरेशन के साथ आता है, एट जी बी की RAM, one T B H D D, two fifty G B S S D, Windows ten home, four G B की ग्राफिक्स है, G T X sixteen fifty.
और ये जो है 2.3 केजीज की है दोस्तों। तो यहाँ पर ये वाली लैपटॉप है ना, इसके डिस्प्ले सच में बहुत ही अच्छी डिस्प्ले है, साथ साथ इसके बिल्ड क्वालिटी भी आप लोग को उतनी ज़्यादा ख़राब देखने को नहीं मिलेगी, अच्छी बिल्ड क्वालिटी के साथ आता है। और साथ ही साथ इसकी प्राइसिंग बहुत ज़्यादा अच्छी दी गई है। पहले जो कोविड नाइन्टीन का टाइम चल रहा था ये सेवेंटी थाउजेंड तक था और अभी जो है ये sixty six thousand nine ninety, तो सिक्सटी सेवन थाउजेंड में आप लोगों को देखने को मिल रहा है, जो कि सिमिलर है बिग बिलियन डेज के टाइम में भी ऐसा ही प्राइस था। तो यहाँ पे आप लोग को एक्स्ट्रा थ्री थाउजेंड की डिस्काउंट मिल जाएगी अगर आप लोग कार्ड डिस्काउंट वगैरह लगाते हो तो इसके साथ जा सकते हो। बहुत ही अच्छा लैपटॉप है। अगर इंटेल का लैपटॉप लेना चाहते हो आई फाइव की टेन जनरेशन, तो ये लैपटॉप बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। अगर आपका बजट है तो you can spend on this. तो अगला जो लैपटॉप है वो एसस की तरफ से एसस वीवो बुक गेमिंग, जो आई फाइव के टेन जनरेशन के साथ आता है। यहाँ पर आप लोग को एट जी बी की रैम, वन टी बी की एच डी डी, सारी चीज़ें जो है आप लोग को सिमिलर देखने को मिल जाती है as compare to Acer Nitro, but यहाँ पर आप लोग को 120 हर्ट्ज़ की डिस्प्ले देखने को मिलती है, जो कि एक अच्छी बात है। दोस्तों इस वाले लैपटॉप की अगर बात करते हैं दिक्कतें, तो यहाँ पर दो दिक्कतें हैं। एक तो इसकी बैटरी थोड़ी वीक है और यहाँ पे थोड़ी हीटअप होती है। ये दोनों इश्यूज अगर आप लोग कंसिडर कर सकते हो तो you can go for it. तो ये आप लोग को अराउंड सिक्सटी फोर थाउजेंड में देखने को मिल जाएगा आफ्टर कार्ड डिस्काउंट। ओके, इस प्राइस पॉइंट में मैं मानता हूँ कि Asus TUF A fifteen ज़्यादा बेटर परफॉर्मेंस करेगा, क्योंकि देखो यार वहाँ पे बैटरी भी ठीक ठाक है, सिर्फ वहाँ पे थर्मल इश्यूज थोड़ी बहुत आप लोग को देखने को मिलेगी, जो आप लोग अंडर वोल्ट कर सकते हो सीपीयू को और उसको जो है मेंटेन कर सकते हो। तो आसूस की तरफ से ए फिफ्टीन के साथ भी आप लोग जा सकते हो। तो अगला जो लैपटॉप है वो है एम एस आई की तरफ से M S I Bravo. Overall अगर आप लोग को बहुत ही अच्छा लैपटॉप चाहिए था, डिस्प्ले भी अच्छा हो, थर्मल्स भी अच्छा हो, रैम ज़्यादा होनी चाहिए, एस एस डी भी होनी चाहिए, सारी चीज़ें आप लोग को यहाँ पे होनी चाहिए जो कि आप लोग को बहुत ही अच्छी तगड़ी परफॉर्मेंस देगा, चाहे वो वीडियो एडिटिंग हो, गेमिंग हो, दोनों में। तो ये वाले लैपटॉप जो है बजट के अंदर बहुत ही अच्छा है। राइजन फाइव के हेक्सा कोर प्रोसेसर के साथ आता है, forty six hundred H, sixteen G B की रैम है, पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी के साथ ये वाले लैपटॉप आप लोग को देखने को मिलेगी। फोर जी बी की आप लोग को रेडॉन की आर एक्स फाइव फिफ्टी एम देखने को मिलती है, जो कि बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस देगा। ये जो है दोस्तों सिक्सटीन फिफ्टी टी आई से भी ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस दे देता है। और साथ ही साथ यहाँ पर आप लोग को इसके वेट देखें आप लोग अंडर टू के जीस है। तो ये वाला लैपटॉप बहुत ही अच्छी गुड लुकिंग लैपटॉप है। अगर आप लोग को मिनिमलिस्ट डिज़ाइन पसंद है रेड एंड ब्लैक के साथ, जो एम एस आई का जो सिग्नेचर लुक होता है, तो इसके साथ आप लोग जा सकते हो। बट फिर से कह रहा हूँ, अगर आपके पास सर्विस सेंटर आपके आसपास है तो हंड्रेड परसेंट जा सकते हो। वन फोर्टी फोर हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट के साथ भी आता है ये लैपटॉप, तो आपको कोई भी इस लैपटॉप के साथ दिक्कत नहीं आने वाली है। तो यहाँ पे अगर मैं प्राइस ग्राफ देखता हूँ तो प्राइस ग्राफ देखो यार, बिग बिलियन डेज के टाइम में भी सिक्सटी नाइन थाउजेंड था, अभी भी sixty nine thousand nine ninety है। अगर आप लोग यहाँ पे कार्ड डिस्काउंट वगैरह लगाते हो तो यहाँ पे आप लोग एडिशनल थ्री थाउजेंड रुपीज़ की डिस्काउंट देखने को मिलेगी।
उसके बाद दोस्तों ये एक लौता लैपटॉप है जो यहाँ पर है फ्लिपकार्ट के अंदर, जो टफ ए फिफ्टीन का वेरिएंट था, ये सेवनटीन का वेरिएंट जो राइजन फाइव हेक्सा कोर के साथ आता है, forty six hundred H, eight G B की रैम, वन टी बी की H D D plus two fifty six G B की एस एस डी के साथ आता है, विंडोज़ टेन होम और चार जी बी की आप लोग को यहाँ पे सिक्सटीन फिफ्टी टी आई देखने को मिलती है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ की रिफ्रेश रेट है और सेवनटीन इंच की इसकी जो स्क्रीन साइज है ये बहुत ही अच्छी है। अगर आप लोग गेमिंग वगैरह करना चाहते हो पर्टिकुलरली तो ये लैपटॉप आप लोग ले सकते हो, आपको अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। इसका डिस्प्ले बहुत ही बड़ा है और साथ ही साथ यहाँ पे आप लोग जो है गेमिंग को जो है अच्छी तरीके से यूज़ कर सकते हो। साथ साथ हाँ आप लोग एडिटिंग वगैरह भी कर सकते हो यहाँ पर, बट इसकी कलर एक्यूरेसी उतनी ज़्यादा खास नहीं है, बट काम चल जाएगा आपका। और हीटिंग इशू की बात करें तो थोड़ी बहुत गर्म होती है लैपटॉप, कोई दिक्कत नहीं है। जो आप लोग अगर रेंडरिंग वगैरह करते हो उस टाइम में ही ये ज़्यादा हीटअप होता है, बाद में ये नॉर्मली ही काम करता है। अगर हम लोग प्राइस ग्राफ देखें तो ये बिग बिलियन डेज के टाइम में ये सिक्सटी सेवन थाउजेंड के आसपास था, सिक्सटी एट थाउजेंड सॉरी, और ये अभी जो है सेवेंटी थाउजेंड तक पहुंच गया है। और यहाँ पे आप लोग कार्ड डिस्काउंट अगर लगाते हो तो डायरेक्टली प्रीपेड ऑर्डर्स में आप लोग को तीन हज़ार रुपये के डिस्काउंट देखने को मिल जाएगी। अगला लैपटॉप डेल की तरफ से है, डेल लवर्स जो मुझे कह रहे थे डेल की लैपटॉप कौन सी लेनी है, अगर आपका बजट है तो डेल जी थ्री एक है, आई फाइव की टेन जनरेशन के साथ आता है। अगर आप लोग को इंटेल के साथ जाना है तो ये आप लोग चेकआउट कर सकते हो। वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ की आप लोग को रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाएगी, वही आप लोग को फोर जी बी की सिक्सटीन फिफ्टी जी टी एक्स देखने को मिल जाती है। साथ ही साथ ये वाली लैपटॉप अच्छी एक लैपटॉप है जो हंड्रेड परसेंट आप लोग जा सकते हो। अगर डेल का स्पेसिफिक लैपटॉप चाहते थे तो ये एक ऑप्शन है आपके पास। तो इसका प्राइस तो सेम ही है दोस्तों, पहले जो बिग बिलियन डेज के टाइम में भी seventy two thousand nine ninety था, अभी भी जो है सेवेंटी थ्री थाउजेंड ही है। तो अगर आप लोग जो है डिस्काउंट लगाते हो तो पूरा जो है राउंड फिगर सेवेंटी थाउजेंड में ये वाली लैपटॉप आप लोग को देखने को मिल जाएगा। अगला ये one of the best laptop है। अगर आप गेमिंग करते हो ये आपके लिए उतना ज़्यादा सूटेबल शायद से नहीं होगा, बट अगर आप लोग एडिशनल मॉनिटर वगैरह लगाते हो तो एच पी ओमन जो है बहुत ही अच्छा एक लैपटॉप है जो कंसिडरेबल है, क्योंकि यहाँ पे बैटरी बहुत ज़्यादा तगड़ी है, साथ साथ थर्मल्स बहुत ज़्यादा तगड़ी है, जिसको आप लोग कंसीडर कर सकते हो। लुक वाइज मिनिमलिस्टिक है, आप लोग देख पा रहे हो, बहुत ही एलिगेंट लुकिंग लैपटॉप है जो पर्सनली मुझे पसंद है। और यहाँ पे आप लोग को जो है राइजन फाइव की जो है फोर्टी सिक्स हंड्रेड एज देखने को मिलती है, जो परफॉर्मेंस के मामले में आप जानते हो बीस्ट है। और एट जी बी की रैम, पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी है, चार जी बी का आप लोग को सिक्सटीन फिफ्टी टी आई देखने को मिल जाती है। तो ये आप लोग कंसिडर कर सकते हो। अगर आप लोग यहाँ पर सोच रहे हो कि बहुत ही अच्छी क्वालिटी के आप लोग को प्रोफेशनली फ़ोटो एडिटिंग या फिर पोस्टर डिज़ाइन, डिजिटल डिज़ाइन वगैरह करनी है तो ये लैपटॉप आपके लिए नहीं है दोस्तों। इसका डिस्प्ले उतना ज़्यादा कलर एक्यूरेट नहीं है, बट आप लोग एडिशनली मॉनिटर वगैरह लगा के इसको यूज़ कर सकते हो। बट अगर आप लोग को परफॉर्मेंस चाहिए तो ये वाला लैपटॉप आपके लिए है। अगर आप लोग मान लीजिए कि आप लोग वीडियो एडिटिंग वगैरह कर रहे हो जिसमें आप लोग हाई रेंडरिंग वगैरह कर रहे हो, थ्री डी रेंडरिंग वगैरह, तो ये लैपटॉप आपको प्रोवाइड करेगा बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस। सिर्फ डिस्प्ले थोड़ी डल है और गेमर्स के लिए 60 हर्ट्ज़ की है, तो इसके साथ आप लोग जा सकते हो। इसका प्राइस अगर देखें तो प्राइस ग्राफ में तो ये प्राइस जो है 75,990 है, जो कि नॉर्मल प्राइस था, तो इसके साथ आप लोग जा सकते हो। अगला जो है दोस्तों वो है एसर की तरफ से एसर प्रेडेटर हीलियोस 300। ये one of the best laptops है जो एसर की तरफ से है। इंटेल की टेन जनरेशन की कोई लैपटॉप चाहते थे गेमिंग लैपटॉप तो ये कंसिडर कर सकते हो। एट जी बी की रैम, वन टी बी की H D D, two fifty G B S S D के साथ आता है, फोर जी बी ग्राफिक्स है, सिक्सटीन फिफ्टी टी आई और इसकी डिस्प्ले वन फोर्टी फोर हर्ट्स है। साथ साथ इसके डिस्प्ले की कलर बहुत ज़्यादा एक्यूरेट है, तो ये आप लोग को जो है बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस भी देगा, साथ साथ आपकी आंखों को भी बहुत ज़्यादा प्लीजिंग देगा। इसकी कलर रिप्रोडक्शन भी बहुत ज़्यादा अच्छी है। प्राइस ग्राफ अगर देखें तो बिग बिलियन डेज के टाइम में ये सेवेंटी फाइव थाउजेंड के आसपास था, अभी जो है ये एट्टी थाउजेंड तक चला गया। तो दोस्तों यहाँ पे पाँच हज़ार रुपये तक यहाँ पे जो है बढ़ोतरी है। तो यहाँ पे अगर डिस्काउंट भी लगाते हो तो बिग बिलियन डेज का प्राइस जो था उससे मैचअप नहीं करता है, तो ये थोड़ी कॉस्टली हो जाती है, बट बहुत ही अच्छा लैपटॉप है जो अगर आप लोग सोच रहे थे तो मैं यहाँ पर आप लोगों को कहूँगा कि आप ले सकते हो। अगर आप लोगों को बहुत ही अच्छी कलर एक्यूरेट डिस्प्ले चाहिए थी, बहुत ही अच्छी बिल्ड क्वालिटी, बहुत ही अच्छी बैटरी के साथ कोई लैपटॉप चाहिए था तो ये बहुत ही अच्छा एक लैपटॉप है। अगला जो है दोस्तों एसस की तरफ से एसस रोग स्ट्रिक्स जी फिफ्टीन। इस पर अगर मैं बात करूँ तो एट्टी थाउजेंड नाइन हंड्रेड नाइन्टी रखा है, एट्टी वन थाउजेंड। तो यहाँ पे वन टी बी की एस एस डी देखने को मिलती है, सिक्सटीन फिफ्टी टी आई है, वन फोर्टी वन हर्ट्ज़ की डिस्प्ले है। तो ये एक बहुत ही अच्छा लैपटॉप है दोस्तों। I P S display आप लोग को देखने को मिल ही जाती है। साथ ही साथ यहाँ पे चार कोर आठ थ्रेड की प्रोसेसर है जो आप लोग को अच्छी खासी परफॉर्मेंस भी दे देगा। कूलिंग के मामले में भी यहाँ पे जो है लिक्विड मेटल यूज़ किया गया है, जो आपको कूलिंग में भी यहाँ पे कोई भी दिक्कत यहाँ पे ज़्यादा देखने को नहीं मिलती है। प्राइस ग्राफ की बात करें तो ये आप लोग को बिग बिलियन डेज के टाइम में भी एट्टी थाउजेंड में था, अभी जो है ये एट्टी वन थाउजेंड हो गया है। तो यहाँ पे आप लोग अगर डिस्काउंट वगैरह लगाते हो तो इस पर भी आप लोग को डिस्काउंट देखने को मिलेगा। फिर से कहूँगा अगर आप लोग को फैंसी डिज़ाइन बहुत ज़्यादा पसंद है then you can go with it. आपकी टेबल की जो रौनक है ना वो बहुत ज़्यादा अच्छी कर देने वाली है। अगर आपको एस्थेटिक्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और परफॉर्मेंस भी आप लोग को चाहिए तो एस्थेटिक प्लस परफॉर्मेंस दोनों इस लैपटॉप में आप लोग को प्रोवाइड कर देगा, तो ये आप लोग कंसिडर कर सकते हो। यहाँ पे देख पा रहे हो आप लोग आई फाइव की टेन जनरेशन जो है वो एट्टी वन थाउजेंड के आसपास है। यहाँ पे आई सेवन की टेन जनरेशन आप लोग को रोग स्ट्रिक्स जी फिफ्टीन में आप लोग को देखने को मिल जाती है, जो एट्टी थ्री थाउजेंड में आप लोग को देखने को मिलेगा। तो दो हज़ार रुपये ज़्यादा देने के बाद आप लोग को बहुत ही अच्छा एक परफॉर्मेंस वाला लैपटॉप देखने को मिल जाएगा, जो कि सारे स्पेसिफिकेशन सेम है, सिर्फ यहाँ पे आई सेवन की टेन जनरेशन आप लोग को देखने को मिलती है, जो कि बहुत ज़्यादा बड़ा अपग्रेड हो जाता है। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो बिग बिलियन डेज के टाइम में ये सिक्स एट्टी थ्री थाउजेंड था, अभी ये एट्टी थ्री थाउजेंड फिर से आ गया है। तो ये वाली लैपटॉप आप लोग डायरेक्टली एट्टी थाउजेंड में परचेज कर सकते हो आई सेवन की टेन जनरेशन। तो अगर आप लोग को एक बहुत ही एलिगेंट लुकिंग लैपटॉप चाहिए था आई सेवन टेन जनरेशन के साथ, तो ये लैपटॉप आपके लिए है। अगला जो है वो भी है दोस्तों G fifteen twenty twenty edition वाली आई सेवन टेन जनरेशन के साथ ये वाली सिक्सटीन जी बी रैम के साथ है, पाँच सौ बारह जी बी एस एस डी है, विंडोज़ टेन फोर जी बी की ग्राफिक्स है जो कि सिक्सटीन फिफ्टी टी आई और वन फोर्टी फोर हर्ट्ज़ की डिस्प्ले है। ये eighty six thousand nine ninety में देखने मिलता है। तो यहाँ पे प्राइस ग्राफ अगर देखें तो यहाँ पे एट्टी सेवन थाउजेंड पहले था, अभी जो है फिर से जो है ये एट्टी सेवन थाउजेंड में आ चुका है। तो यहाँ पर भी आप लोग को जो है डिस्काउंट तीन हज़ार रुपये की कार्ड डिस्काउंट देखने को मिलेगी। फाइनल जो लैपटॉप लिस्ट में है वो है एम एस आई की तरफ से M S I G L sixty five Leopard, जो कि आई सेवन की टेन जनरेशन के साथ आती है। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं सिक्सटीन जी बी की रैम है, वन टी बी की H D D plus two fifty G B की एस एस डी कॉम्बो है और यहाँ पे विंडोज़ टेन होम के साथ आता है। सिक्स जी बी ग्राफिक्स है यहाँ पे आर टी एक्स ट्वेंटी सिक्सटी, जो कि यहाँ पे रे ट्रेसिंग के साथ आप लोगों को देखने को मिलता है। तो ये वाली लैपटॉप कंसीडर कर सकते हो। एक लाख नौ हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये की इसकी प्राइसिंग रखी गई है। अगर प्राइस ग्राफ देखें तो यहाँ पे देखो यार, ये सेम प्राइस था लोएस्ट टिल डेट, तो मतलब यहाँ पर जो है बिग बिलियन डेज के अंदर भी ये सेम प्राइस में आया था। अभी भी दोस्तों ये सेम प्राइस के अंदर आप लोगों को देखने को मिलता है। तो अगर आप लोग यहाँ पे कार्ड डिस्काउंट लगाते हो तो यहाँ पर भी आप लोग को एडिशनल कार्ड डिस्काउंट देखने को मिल जाती है थ्री थाउजेंड रुपीज़ की। अगर आपका बजट है, वीडियो एडिटिंग करना चाहते हो, गेमिंग करना चाहते हो, बहुत ही अच्छी तरीके से एनिमेशन वगैरह करना चाहते हो, इसकी कलर एक्यूरेसी भी दोस्तों बहुत ही अच्छी कलर एक्यूरेट डिस्प्ले है, जो कि आप लोगों को कभी भी निराश नहीं करेगा। रिगार्डिंग परफॉर्मेंस हो गई या फिर उसकी कूलिंग टेक्नोलॉजी हो गई, सारी चीज़ें इस लैपटॉप के अंदर टॉप नॉच है, जिसके साथ आप लोग हंड्रेड परसेंट जा सकते हो। तो ये सभी गेमिंग लैपटॉप्स थे तो जो आप लोग अभी दिवाली के सेल में ले सकते हो, जो आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होगा। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आया, पसंद आया तो लाइक ज़रूर प्रेस करना और नीचे दिए गए लिंक से अगर लोग परचेस करते हो तो इस चैनल को थोड़ा सपोर्ट मिलेगा, तो सपोर्ट कर देना भाई को। और till then have a wonderful day, stay alert, stay safe और हैप्पी दिवाली।